अरे उसने मेरे चेहरे को नहीं खाया रे, उसने मेरे को ही खा लिया। ये लाइन मेरी नहीं है, ये लाइन डेरी की है। सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? My name is Rahul Dwivedi और आज मैं आप लोगों के सामने लेके आया हूं on the face of it की वो summary जो आपने आज से पहले नहीं की। और क्या मुझे बताओ कि मिस्टर लैम्ब मरा या बेहोश हुआ, क्या हुआ उसके साथ अंत में, ये सारी बातें हम जानेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिएगा। अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो जाइए मुझे फॉलो कीजिए, क्योंकि वहीं पे सब कुछ मिलेगा। इस चैप्टर के जो भी मैं कराने वाला हूं उसके नोट्स भी उसी जगह अवेलेबल हैं। जाइए और मिलते हैं आप लोगों से इस वीडियो के अंत में। अब पढ़ लेते हैं। On the face of it, उसके चेहरे के ऊपर देखते हैं क्या चीज है। The meeting in the garden, garden में उसकी meeting. The first scene of the play begins of Mister Lamb's garden. देखिए याद रखिएगा, on the face of it क्या है? On the face of it एक प्ले है जो तीन सीन में बटा हुआ है। पहला सीन, दूसरा सीन, तीसरा सीन। पहला सीन जो है वो आपके गार्डन का है, दूसरा सीन जो है वो घर का है, किसके घर का आगे देख लेंगे, और तीसरा सीन दोबारा गार्डन का है। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। तो पहला सीन कहां से स्टार्ट होता है? मिस्टर लैम्ब के गार्डन से। Derry, a young boy of 14, Derry जो 14 साल का बच्चा था, climb over the garden, garden के वॉल पे चलता है, एंड एंटर द गार्डन, और गार्डन में एंट्री मार देता है। He walk in slowly and cautiously, in the sense बहुत ही जो है स्लोली और बहुत ही सतर्क होके, बहुत ही जो है एक्टिव होके देखता है कि कोई है तो नहीं। Thinking about nobody is there, वो सोचता है कि यहाँ पे कोई नहीं होगा। बट स्टार्टल्ड, वो चौंक जाता है टू हियर, इसका मतलब क्या होता है? चौंकना। वो चौंक जाता है एक आवाज सुन के जो मिस्टर लैम्ब की वॉइस होती है। The old man tell Derry to not trip up on the crab apples, कि भैया क्रैब एप्पल्स के ऊपर ट्रिप इन द सेंस कदम मत रख देना, which have fallen from the tree in the garden, जो पेड़ से अभी भी गिरे हैं गार्डन में। Derry tries to explain to him that I didn't want to sneak in, कि भैया मैं यहाँ पे कुछ स्नीक इन, कोई चोरी करने नहीं आया हूँ। He had presumed that he the house was empty, मैंने सोचा था कि घर तो खाली होगा। And he didn't accept anybody there, मैं सोचा था कि यहाँ पे कोई भी नहीं होगा। He appears to be scared, मैं डर चुका हूँ। Mister Lamb tries to put him fear at the rest, mister mister Lamb जो उसकी डर को थोड़ा सा काबू करवाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। एंड से डैट, और कहते हैं the house is no doubt empty, कि घर तो खाली है। Now that he is in the garden, क्योंकि मैं गार्डन में हूं। Mister Lamb assure him that there is nothing to be afraid, यहां डरने के लिए कुछ नहीं है। His gates are always open and everyone is welcome, gate खुला हुआ है और हर किसी का स्वागत है। देखो मैं आपको बता दूं, ये जो लाइन है, ये जो स्टार्टिंग है, ये फर्स्ट मीटिंग विद डेरी है और बड़ी प्यारी लाइन है, बड़ी प्यारी से दे रखा है। ये आपका टॉपिक का नाम हो गया। जब आप Mind Map बनाए, आपसे को याद होगा मैंने कुछ देर घंटे पहले एक Mind Map क्यों डाली है, उसमें मैंने बताया था कि आप इवेंट्स के अनुसार डालिए। तो पहला इवेंट हो गया कि भैया मिस्टर लैम्ब से पहली बात क्या होती है। आगे बात करते हैं। I hope आप लोगों को क्लियर होगा। वंस अगेन इसकी पीडीएफ मेरे Instagram पे अवेलेबल है, इसके अलावा आप जो है ऐप से भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी सेकंड सीन की बात करते हैं बालको।
Mister Lamb's philosophy. अब बात करते हैं मिस्टर लैम की फिलोसफी क्या है। Mister Lamb's tell him to talk about it but daddy has become upset. Mister Lamb सोचते हैं, सोचते हैं कि मैं उससे बात करूं, पर डैडी बहुत उदास है। The old man say that it is possible daddy's face got burn in a fire. Old man कहता है कि शायद हो सकता है कि तुम्हारा चेहरा जो है जल चुका है आग से। Daddy tells him that it is acid, वो एसिड था that has burnt his face, जिसने मेरे चेहरे को जला दिया। ही से it ate my face up, I ate up me, it ate up me. मैंने अभी आपको बोला था कि उसने मेरा चेहरा ही जला दिया या उसने मुझे ही जला दिया। Daddy is confuse at Mister Lamb's indifferent and ask him if he is not interested. Daddy जो है बड़ा कंफ्यूज होता है कि ये बड़ा इंडिफरेंट ट्रीट कर रहा है। हर इंसान पूछता है कि क्या हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ, इस इंसान ने इंडिफरेंट ट्रीट किया है और उसको वो कुछ इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है। Mister Lamb reply that he is interested in everybody. Mister Lamb कहता है कि मुझे भगवान की बनाई हर नया चीज में इंटरेस्ट है। आगे, there is nothing God made that doesn't interest him. ऐसी कोई भी चीज नहीं है भगवान द्वारा जिसमें मुझे इंटरेस्ट ना हो। He asked daddy why one green plant is called weed and other plant is called flower. Weed मतलब क्या होता है? जंगली पौधे। वो कहता है क्यों एक पौधे को जंगली बोला जाता है और दूसरे पौधे को फ्लावर, जबकि दोनों का काम क्या है? दोनों का काम हरियाली फैलाना ही है, तो क्यों हमेशा इंडिफरेंट करें? Mister Lamb doesn't find any difference, मुझे इसमें कोई डिफरेंस नहीं दिखता, ठीक है। इट इज ऑल लाइफ, ये सब जिंदगी है। It is philosophy is the celebrate life in all its forms, कि भैया हमें जिंदगी को इसी फॉर्म में सेलिब्रेट करना चाहिए, हमें इनडिफरेंट ट्रीट नहीं करना चाहिए। उसका भी काम हरियाली फैलाने का है, इसका भी काम हरियाली फैलाने का है, हर किसी का काम अपना अपना जिंदगी में होता है, तो हमें इनडिफरेंट क्यों भेदभाव करना है जब भगवान ने आपको इनडिफरेंट नहीं बनाया। तो that's it, this is the philosophy of Mister Lamb. आगे बात करते हैं। हाँ जी, Mister Lamb reveal his impairment. अब मिस्टर लैम की भी अंदर भी कुछ कमी थी, देखते हैं वो कमी क्या है, वो क्या रिवील करते हैं। Mister Lamb tells daddy that one of his leg was blown off in the war. Mister Lamb बताते हैं कि मेरा एक जो टांग है वो जल चुका है, फट चुका है आग में, but that is not important, पर ये इंपॉर्टेंट नहीं है। व्हेन ही गोज आउट, जब मैं बाहर जाता हूँ, some kids call me Lammy Lamb, कुछ लोग जो है मुझे लैमी, ये बी साइलेंट होगा है ना, कुछ लोग मुझे लैमी लैम, लैमी इन सेंस क्या होता है, लंगड़ा, कुछ लोग मुझे जो है लंगड़ा लैम कहते हैं। This doesn't bother me him, वो मेरे लिए मैटर नहीं करता है। He think that such a name suit him, वो कहता है कि ये नाम मुझे पसंद भी है, ये नाम मुझे सूट भी करता है। Daddy says that Mister Lamb could cover his tin leg with his trouser and none of would notice it. Mister Lamb कहते हैं कि भैया मिस्टर लैम को वो कहता है कि तुम अपने लेग को टीन ट्राउजर से कवर कर सकते हो और कोई नोटिस नहीं करेगा। But daddy could not cover his face, पर मैं अपने चेहरे को कवर नहीं कर सकता हूँ। बहुत सॉलिड पॉइंट बोला उसने। आगे बोलता है according to Mister Lamb there is a plenty of other things in the world which are important. Mister Lamb कहता है पागल है क्या तू, दुनिया में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तू काहे परेशान है भाई? बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसमें तू बहुत ज्यादा दुनिया में इंपॉर्टेंट है, तू इसको लेके बैठा हुआ है, तेरा चेहरा जल गया। आगे Mister Lamb has a positive and optimistic attitude towards life. Mister Lamb का एक बहुत ही पॉजिटिव और बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड होता है लाइफ को लेके। He feels that beauty is relative and remains Derry of beauty and beast. कहता है ब्यूटी जो है एक टेम्पररी चीज है, ठीक है। उसको फिर कहानी बताता है किसकी ब्यूटी और बीस्ट की। Derry is filled with bitterness. Derry के अंदर जो है एक बहुत ही कड़वाहटपन आया हुआ है। बिटरनेस का मतलब क्या है? कड़वाहटपन। He says that he doesn't believe in fairy tales. मुझे परियों कहानी में कोई इंटरेस्ट नहीं है। डैडी कहता है his face will always remain the same. मेरा चेहरा हमेशा ऐसे रहने वाला है। He also says that no one will kiss him. मुझे कोई किस भी नहीं करेगा। But his mother will, uh, kiss him because he has to. मेरी मम्मी किस करती है क्योंकि उनको करना पड़ता है। She kiss him on the other side of the face. वो भी मेरे चेहरे के उस हिस्से पे किस करती है जो दूसरा हिस्सा होता है। Mister Lamb tries to reason with him. Mister Lamb उसको रीजन देते हैं क्या? He says that he, he should notice the beauty things in the world and not care about his face. कि तुम्हें जिंदगी में बहुत ही खूबसूरत चीजों को देखना चाहिए, अपने चेहरे पे ध्यान नहीं देना चाहिए। That he began to mock the idea, say that one should think for all those people who are worse off yourself. This may be true, but won't be change his face. तुमने कहा ठीक है, तो वो कह रहा है बिल्कुल सही कह रहे हो कि मुझे उन लोगों के बारे में सोचना चाहिए, मुझे दुनिया को देखना चाहिए, पर इन सब चीज़ों के करने के बावजूद भी मेरा चेहरा चेंज नहीं होगा। तो यहाँ क्या दिखता है, कितना मोटिवेट कराने के बावजूद भी daddy, mister Lamb, sorry daddy यही कहता है कि इसका क्या फायदा, मेरा चेहरा तो वैसे का वैसे ही रहने वाला है। आगे आगे Derry narrate an incident which happened at the bus stop. Derry एक इंसिडेंट नरेट करता है जो बस स्टॉप पे हुआ था। क्या? He hear two women talk about his face. वो सुनता है कि दो महिलाएं मेरे चेहरे के बारे में बात कर रही हैं। वन ऑफ देम सेड, एक कहती है look at that, that's terrible things, इसको देखो ये कितनी गंदी चीज है। That's a face only a mother could love, ये एक ऐसा चेहरा है जिससे सिर्फ और सिर्फ मम्मी ही प्यार कर सकती हैं। He is very hurt and call it's cruel. मैं इससे बहुत आहत हुआ और मैंने इसको क्या बोला कि ये बहुत ही पापी वाली चीज है, बहुत ही जो है कठोर चीज बोली उसने। Mister Lamb advise him not to believe everything that he heard, कि भैया जिंदगी में जो भी आप सुनते हो सिर्फ उस पर विश्वास मत करो। To this Derry replies that he find Mister Lamb. क्या बोल रखा है, इसका मतलब क्या होता है, कमेंट करके बताइएगा गाइस। देखते हैं सबसे पहले कमेंट कौन करता है। आप लोग first comment, first comment, first comment करते हो, फर्स्ट लाइक, फर्स्ट कमेंट करते हो, लेकिन आप कमेंट करो कि इसका मतलब क्या है। जो भी लोग कमेंट करेंगे उन सबको मैं हार्ट दूंगा, उन सबको मैं थम्स अप दूंगा और किसी बढ़िया इंसान को मैं रिप्लाई भी दूंगा अपने कमेंट बॉक्स में, ठीक है जी। तो मिस्टर लैम को क्या कहता है, ये वर्ड कहता है, इस वर्ड का मतलब क्या बताना है आपको। In further.
Tell him that he came in the garden because he like it. उसने कहा कि मैं गार्डन में इसलिए आया क्योंकि मुझे गार्डन पसंद है। But he doesn't liking being near people, पर मुझे लोग पसंद नहीं है। Mister Lamb starts telling him a story about a man who was afraid to die. फिर मिस्टर लैम एक कहानी सुनाते हैं एक आदमी के बारे में जो मरने से डरता था। He feared each and everything, वो हर किसी से डरता था। And locked himself in a room, और अपने आप को रूम में बंद कर लेता है। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्य अनुसार, he died because a picture fall off the wall on his head. वो मर जाता है क्योंकि सर के ऊपर से एक फोटो गिर जाती है उसके सर पे। Derry laugh a lot, Derry बहुत हंसता है इस स्टोरी पे। Through this the story Mister Lamb wanted to show Derry, Derry that one can not hide oneself and son salty, sorry, sorry, society just because of some fear, कि तुम भैया डर के मारे सोसाइटी के कड़वाहट से या सोसाइटी से भाग नहीं सकते। One should enjoy life as it comes. जब जिंदगी मिली है तो इसे एंजॉय कर लो। डर्टी पिक्चर में विद्या बालन का डायलॉग है क्या कि जब जिंदगी एक बार मिली है तो दो बार क्या सोचना। चलिए जी आगे बात करते हैं भैया आपसे नेक्स्ट पैराग्राफ के ऊपर, the positive side of a life. देखते हैं क्या चीज है इसमें। Derry notice that there are no curtain on the window. Derry notice करता है कि भैया तुम्हारी विंडो पे कोई कर्टेन क्यों नहीं है of Mister Lamb house. Mister Lamb reply that he is not found to curtain because they shut things out and he likes to see the light and the darkness and to hear the wind. कहता है कि छुपाने लायक कुछ है ही नहीं, पर्दे के लायक कुछ है ही नहीं। इवन मुझे तो पसंद है कि भैया सूरज की रोशनी अंदर आए, अंधकार अंदर आए, हवा अंदर आए, हवा की आवाज सुनूं मैं। Derry also shows that, says that he likes to hear the rain fall on the roof. Uh, कहता है कि मुझे छत पे जो बर्फ पड़ती है, वो बर्फ कह रहा हूँ, वर्षा पड़ती है, वो भी पसंद है। Mister Lamb says that Derry is lost, not lost. Mister Lamb कहता है तुम खोए नहीं हो। It means that there is still a sensitive part in his heart, but it is hidden because of his bitterness. कि तुम्हारे दिल के अंदर कभी भी ना, अभी भी जो है वो, अ, मठ-, मतलब ना, मिठासपन है, अभी भी जो प्यार है, पर कड़वाहट ने उसको जो है हाइड कर रखा है। Derry tells Mister Lamb that even his friend has pity on him, कि मेरे दोस्त भी जो है मेरे पर बहुत कड़वाहट रहते हैं, मेरे पर बहुत गंदा बिहेव करते हैं। They think about his future, वो सोचते हैं मेरे फ्यूचर के बारे में, what will he do with this, with that face, इसके साथ वो क्या करेगा। ठीक है जी। They feel that it would be difficult for him to get on in this world. वो कहता है कि भैया मेरे लिए बड़ा मुश्किल है इस दुनिया में वापस जाना इस फेस के साथ। Mister Lamb shows him that he is better than all the rest, कि तुम औरों से अच्छा कर सकते हो। क्यों कर सकते हो? क्योंकि आपके पास एक वजह है। जब आपके पास एक वजह होती है ना तो आप लड़ जाते हो, आप औरों से अच्छा कर सकते हो। Mister, he can live his life easily like other do. तुम उस अपनी जिंदगी को वैसे ही जी सकते हो जैसे और लोग जीते हैं। Derry ask Mister Lamb if he has any friend, मेरा कोई दोस्त हो तो। Mister Lamb tells him that everybody is his friend, कि मेरे तो बहुत सारे दोस्त हैं, इवन डैरी तुम भी हो मेरे दोस्त हो। Derry is confuse, Derry confuse होता है and ask him how they are friends, कि हम दोस्त कैसे हुए, when Mister Lamb doesn't even know his name, तुम तो मेरा नाम भी नहीं जानते। Mister Lamb explain that name doesn't signify anything, नाम सब कुछ नहीं होता।
To him being friends doesn't mean that you so, so should know all the details about the person. कि अगर तुम मेरे दोस्त हो तो जरूरी नहीं है कि आपको हर डिटेल देनी पड़ेगी उस आदमी के बारे में। एट दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे Derry choose to tell him his name. Derry उसको जो है उसका नाम बताता है। He says it is Derek, मेरा नाम ये है, but hate being called that, पर मुझे नफरत है ये चीज़ जब मुझे कोई कहता है। He wanted to be called Derry, वो चाहता है कि लोग मुझे डेरी बोलें सिर्फ। ठीक है जी, बड़ी पहली लाइन थी। आगे बात करते हैं जी, आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया, मैं आपको बता दूं रात के 4 बज रहे हैं, इसलिए मैं थोड़ी सी सांसें भी फूल रही हैं, आवाज़ में भी वो हो रहा है और थोड़ा सा जो है मैं जल्दी जल्दी भी कर रहा हूँ, तो आई होप आप इस चीज़ को समझेंगे। थोड़ा सा पानी पी लूँ बाल को। देख रहे हो आप लोगों की 13 तारीख को एग्जाम है, इसके लिए कितनी मेहनत की जा रही है, अलग ही मेहनत की जा रही है, अलग ही मेहनत। चलिए जी, Derry offered his help. Derry asked Mr. Lamb how he is going to get the apple down since his leg is blown off and he wear a tin leg. Mr. Lamb assured him that over the years he has learned to deal with this handicap. Derry पूछता है कि तुम जीनों पे कैसे चलते हो इस एप्पल को तोड़ने के लिए, जबकि तुम्हारा पैर तो नकली है। तो मिस्टर लैम कहता है कि अरे सीख लिया इतने सालों में। Derry says that he could help him, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, but his mother won't allow, पर मेरी मम्मी अलाउ नहीं करेंगी to come out once to get home, भैया घर आने जाने के बाद वापस आना अलाउ नहीं करेंगे। Mister Lamb tells Derry that he is not Derry's mother but Derry's bitterness, कि ये तुम्हारी मम्मी नहीं है, ये तुम्हारा कड़वाहटपन है, एंड हेजिटेशन, और तुम्हारा हेजिटेशन है that won't let him go, जो तुम्हें जाने नहीं दे रहा है बाहर। Derry tries to give a reason by saying that people worry too much and his house is 3 miles away, कि भैया लोग मेरे बारे में बहुत ज़्यादा चिंतित है और मेरा घर 3 मील दूर है। ठीक है, आगे बोलता है वो Mister Lamb excite Derry by saying that he is a young boy, तुम यंग हो और तुम्हारे पास तो पैर भी है। एनीथिंग इफ चूज टू, अगर तुम कुछ करना चाहो तो कर सकते हो। The power of choosing what one wants lies one's the own hand, कि तुम जो भी करना चाहते हो वो तुम्हारे हाथ में ही है। A small altercation take place between them. Mister Lamb says that Derry doesn't have a guts to fight the odds. Mister Lamb कहते हैं कि तुम्हारे अंदर गट्स से लड़ने की हिम्मत शायद नहीं है। आगे देखते हैं। His burnt face is just an excuse. तुम्हारा जला हुआ चेहरा सिर्फ तुम्हारा बहाना है। Derry become infuriated and mock of the tin leg of Mr. Lamb. He promised to return to his garden. Derry choose for himself. The second scene begins. ठीक है, अब सेकंड सीन आ जाता है।
himself, ठीक है। तो इन द सेंस को वो वादा करता है कि मैं वापस जरूर आऊँगा। अब सेकंड सीन क्या है? The second scene begin in Derry's house. मैंने आपको बताया था दूसरा घर, दूसरा सीन किसका है? घर का। किसका घर का? डैरी के घर का। He is fighting with his mom, अपनी मम्मी से लड़ता है because he want to return to Mister Lamb, वो मिस्टर लैम के घर में वापस जाना चाहता है। And his mother is not allowing him to go, पर उसकी मम्मी अलाउ नहीं करती हैं। She says that she has been warned by many people that Mister Lamb appear to be an, क्या बोल रखा है, and terrible and unwanted stranger, कि भैया उसका दिखना, उसका होना एक अजनबी पना है, एक खराब पना है। But Derry instead insist that he wanted to go, वो कहता है कि नहीं मम्मी मुझे जाना है। For the first time in his life, पहली बार someone has shown him the right way, किसने मुझे सही रास्ता दिखाया है। He wants to talk to Mister Lamb about things which matter to him, वो मिस्टर लैम से बात करना चाहता है। He wants to sit there, वो मैं वहां बैठना चाहता हूँ, सुनना चाहता हूँ उनकी बातें। His mother tells to him to stay, उससे दूर रहे। But Derry tells that he hates it, मैं उससे that he hates it. His mother doesn't react, react नहीं करती हैं। She simply tells him that she is bound to say such awful things because of his face. Daddy strongly replies that he doesn't care about his face anymore. The transformation has begun. क्या हो गया इन सब लाइनों में कि भैया वो कहती है कि मैं नफरत करते हो तो बेटा मत जाओ उसके पास, तो ये सब इसलिए कह रहा है क्योंकि तेरा चेहरा जला हुआ है। वो भी देखो इसलिए बोल रहा है क्योंकि तेरा चेहरा जला हुआ है, तो कहता है मेरा चेहरा जला हुआ है, मुझे उससे मतलब नहीं है। और ये दिखता है कि ट्रांसफॉर्मेशन शुरू हो चुकी है। आगे बात की जाए, Derry is a change person. The final, the final scene दोबारा किसका होता है? डैरी के गार्डन, मिस्टर लैम के गार्डन का। The final scene shift to the garden again. Derry reach there out of breath, बिल्कुल सांस रोकते हुए भगते हुए वहां पहुंचता है। He find Mister Lamb lying on the ground. वो देखता है कि मिस्टर लैम जो है ग्राउंड पे पड़े हुए हैं। He has been trying to pick the apples off the tree, वो पेड़ से जो है एप्पल चुरा रहे होंगे या तोड़ रहे होंगे। When he ladder has slipped and he along with it, वो गिर जाते हैं और सीढ़ी उनके साथ गिर जाती है। He fall on to the ground, वो ग्राउंड पे गिर जाते हैं। Derry try to awaken him, Derry उनको उठाने की कोशिश करता है, बट मिस्टर लैम अनमूविंग, पर मिस्टर लैम हिल नहीं पाते हैं। He is probably dead. मिल गया आंसर, मिल गया, प्रोबेबली डेड। आपको भी लिखना है, प्रोबेबली डेड इन सेंस मर चुके हैं, ऑब्वियस सी बात है। Derry has lost his only friend, only friend जो था वो भी खत्म हो चुका है। ही बिगेन टू क्राई, वो रोना स्टार्ट कर देता है। Mister Lamb was able to do what he has been trying, Mister Lamb ने उसको जो सिखाया था वो कर सकता है। He has taught Derry how to live, उसने डैरी को सिखा दिया कि जिंदगी जीते कैसे हैं। और इसी के साथ मैंने आपको बता दिया कि on the face of it पढ़ते कैसे हैं। इसकी पीडीएफ All life. इसकी पीडीएफ अवेलेबल है मेरे Instagram पे और नीचे मेरे ऐप पे। अगर आप लोगों को मेरे एफर्ट्स लग रहे हों तो कृपया करके लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, जिसको बताना है उसको बताइएगा कि एक आदमी है जो हमारे लिए जगा हुआ है, एक आदमी है जो हमारे लिए मेहनत कर रहा है, एक आदमी है जो हमें पढ़ा रहा है दिन रात। इसको बताइएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे अच्छे काम करो, माँ बाप का बड़ा नाम करो। Till then do whatever you want to do, but don't trouble your माता पिता और भारत माता। जय हिंद, जय भारत।